हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु और आप सभी का स्वागत है माय रेसिपीज़ की किचन में। आज हम बना रहे हैं सनड्राई रेसिपी और ये जो रेसिपी है इसे महाराष्ट्रियन में कहते हैं सांडगे और ये अक्सर हर मराठी घर में आपको दिखेंगे और इसे बनाया जाता है इसी गर्मी के टाइम में और इसे उपवास में या तो आप रोज़ भी इसे फ्राई करके खाना अगर पसंद करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो चलिए इसे बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ मैंने आधा के जी आलू लिए हैं और आधा के जी आलू को हमने अच्छे से बॉईल कर लिया है। तो बॉईल करते वक्त में इसमें मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया था और उसके बाद में ही इसे अच्छे से बॉईल कर लेना है ताकि इसकी जो स्किन है ये आसानी से निकल आए। तो हमने इसे बहुत अच्छे से बॉईल कर लिया है। तो करीब करीब मैंने यहाँ पे छः से सात सीटी आने तक इसे बॉईल कर लिया है और इसकी स्किन भी निकाल ली है। इसे रख देते हैं साइड में। और यहाँ लिए हैं मैंने दो आलू। यहाँ पे ये जो आलू हैं ये कच्चे आलू यूज़ किए हैं मैंने और ये जो आलू है इसके ऊपर की स्किन है इसको निकाल लेना है। तो पहले साफ़ पानी से धो लिया है और उसके बाद में ही इसकी स्किन को हमने हटा लेना है। तो यहाँ पे इसकी स्किन को भी हटा ली है हमने। तो दोनों आलू यहाँ पे हमने जो लिए हैं उनकी स्किन हटा ली है, इसे रख देते हैं साइड में। और एक बड़ी सी परात ली है और इसमें हमने पानी भर लेना है। तो पानी बहुत ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरना है, आधा पानी भर लिया है और इसमें डाल दिया है नमक। तो यहाँ मैंने एक चम्मच नमक लिया है और यहाँ लेंगे हम एक ग्रेटरी। तो ये जो ग्रेटरी होती हैं ये जो बड़े साइज़ की होती हैं वो हमने लिए हैं, क्योंकि हमें जो आलू है, जो कच्चे आलू यूज़ किए हैं हमने, उसे हमने इसके जो है लच्छे गिराना है। तो जो लच्छे हैं ये बड़े साइज़ के होना चाहिए। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने जब इसे लच्छे गिरा है इस तरीके से हमें बड़े लच्छों की ज़रूरत है। तो हमने बड़े लच्छे इसमें निकाल लेना है। तो यहाँ मैंने दो आलू लिए हैं तो दोनों आलू को हम इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ आलू के लच्छे निकाल लिए हैं और इसे अभी हमें अच्छे से साफ़ पानी से धो लेना है। तो यहाँ ये पानी जो है यहाँ आप देख सकते हैं बहुत इसमें स्टार्च निकला है। तो इसे रिमूव करते हैं और कम से कम दो से तीन बार इसे साफ़ पानी से धो लेंगे। तो दो से तीन बार हमने इसे अच्छे से पानी से धो लिया है और अभी जो इसका पानी है ये थोड़ा सा हम नीचे आने देंगे ताकि जो बॉईल करते हैं तो बॉइलिंग के प्रोसेस में ये रुकावट ना बने, इसलिए इसका पानी निकाल लेंगे। तो यहाँ हमने पूरा पानी निकलने दिया और उसके बाद में हमने एक साइड में गर्म पानी करने के लिए रख दिया था। तो ये जो लच्छे हैं इन्हें हमें हाफ बॉईल करना है। तो इसे हाफ बॉईल करने में हमें दो से तीन मिनट का ही समय लगेगा, बस उतना ही हमें बॉईल करना है। इसे ओवर बॉईल नहीं करना है। जिस तरीके से हमने आलू पहले बॉईल किए थे उस तरीके से नहीं करना है। तो इसे हाफ बॉईल कर लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं जो लच्छे हैं ये बीच में से टूट रहे हैं, दबाने से ही जब टूट जाते हैं तो समझ लीजिए ये अच्छे से हाफ बॉईल हो गया है। तो फ्लेम ऑफ कर लेंगे। तो हमने फ्लेम ऑफ कर लिया, इसे छन्नी में निकाल लेते हैं। तो इसे छन्नी में निकालने के बाद में इसमें हमने ठंडा पानी डाल दिया ताकि इसकी जो बॉइलिंग प्रोसेस है वो रुक जाए और इसे ठंडा कर लेते हैं।
और अब हमने यहाँ पे एक बाउल लिया है और ये जो गठरी है इसका जो बारीक वाला जो साइड होता है वो लिया है और हमने जो आलू बॉईल करके रखे थे उसे हमें ग्रेट कर लेना है, क्योंकि ये जब आलू होते हैं इसका जो मिश्रण हम जब तैयार करते हैं तो इसमें जो गुठलियाँ होती है वो नहीं रहना चाहिए, इसलिए हमने जो बारीक वाला जो गठरी है उसका यूज़ किया है, क्योंकि ये इवनली एक सा अच्छे से ग्रेट कर लेती हैं और इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं पड़ती हैं। तो हमने सभी आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है और एक बार इसे हम हाथ से थोड़ा सा मैश कर लेंगे ताकि ये इवनली मिक्स हो जाए। तो ये अच्छे से इवनली मिक्स हो गया है। अब यहाँ पे हमने जो ओवरनाइट जो sabudana है जिसे भिगो के रखा था तो वो लिया है। यहाँ पे जो sabudana है ये पहले दो बार साफ पानी से धो लेना है और इसके बाद में इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल के हमें ओवरनाइट इसे रख देना है ताकि ये मॉर्निंग में अच्छा सा खिला खिला सा बने। यहाँ आप देख सकते हैं हाथ में लेने के बाद ये हाथ में बिल्कुल नहीं चिपका है, तो ये इस तरीके से ये खिला खिला सा बन जाएगा जब आप इसे ओवरनाइट बिल्कुल थोड़े से पानी में भिगोएंगे। और इसमें हमने आलू के मिश्रण में इसे डाल दिया है और इसमें अब ऐड करेंगे हम ज़ीरा। तो यहाँ मैंने एक चम्मच ज़ीरा लिया है और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालना है। अगर आप उपवास के लिए बना रहे हैं तो इसमें सेंधा नमक यूज़ करना है और रेगुलर यूज़ के लिए कर रहे हैं आप तो इसमें आप रेगुलर वाला जो नमक होता है उसे ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें अगर आप स्पाइस यूज़ करना चाहते हैं तो इसमें जो लाल वाली सूखी लाल मिर्च जो होती है कुटी हुई उसे ऐड कर सकते हैं। तो आधा चम्मच यूज़ करना है, उसे ज़्यादा ना डालें इसमें। तो ये मिश्रण हमारा बनके रेडी हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आलू के लच्छे जो हमने हाफ बॉईल किए थे और पूरी तरीके से अच्छे से इसे ठंडा कर लिया था। इसे जब गर्म रहता है मिश्रण तब बिल्कुल यूज़ नहीं करना है लच्छों को, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं उस वक्त में। तो इसे ठंडा कर लिया हमने और उसके बाद में ही इसमें ऐड कर लिया है। और अब इसे मिक्स करते वक्त में भी हमने इसे बहुत प्रेशर से मिक्स नहीं करना है, क्योंकि जो लच्छे होते हैं ये जो सांडगे हैं इसमें वो जो धारियाँ धारियाँ टाइप की दिखती हैं वो इसी लच्छों की वजह से आती हैं, इसलिए इसे ज़्यादा ओवर मिक्स ना करें और बहुत ज़्यादा प्रेशर से भी मिक्स नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेंगे। तो मिश्रण हमारा यहाँ पे बन के रेडी हो गया है। अभी कोई भी फ्लैट वाली आप लेना है चीज़, जिस मैंने यहाँ पे सूपा लिया है, अगर आपके पास में थाली है या तो आप प्लास्टिक है वो भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने हाथ में पानी लगा लिया है और आलू का मिश्रण लेना है और छोटी या बड़ी साइज़ की जो बड़ी हैं या आप जिस साइज़ की डालना चाहते हैं उस साइज़ की आप इसे डाल लेना है।
तो यहाँ शुरू में मैंने थोड़ी सी छोटी वाली बड़ी डाली है, बट उसके बाद में मैंने थोड़ी बड़ी साइज़ की डाली है, क्योंकि जब भी मैं हरदम बनाती हूँ तो इसे बड़े साइज़ में ही बनाती हूँ, क्योंकि ये निकालने में भी आसानी होती है और टूटती नहीं है। पर आप इसे छोटी वाली अगर बड़ी बनाएंगे तो ये थोड़ी सी टूट जाती हैं। तो हमने सारी बड़ियाँ डाल दी हैं। अभी इसे अच्छे से हमें दो से तीन दिन तक इसे धूप में सुखा लेना है। जब पहला दिन होता है तो इसे निकाल के पलटा देना है और फिर इसे दो से तीन दिन वापस सुखा लेना है। तो ये अच्छे से सूख जाएगी और बन के रेडी हो जाएगी। और आपको अगर पसंद आती है तो नीचे लाइक का बटन प्रेस करें। Thank you for watching.